देश भर में बेकाबू हो चुकी कोरोना की दूसरी लहर में एक्टिव केसों का आंकड़ा दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है। हर तरफ कोहराम और तबाही मची है। इस कठिन दौर में हॉस्पिटल में महामारी मची है, तब आम नागरिकों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वो इस बीमारी के बारे में सब कुछ जानें। हम यहां आपको चार सवालों के जवाब ग्राफिक के जरिए समझा रहे हैं कि टेस्ट कब कराएं, कब नहीं, कौन सी दवाएं फिलहाल मरीजों के लिए ज़्यादा उपयोगी बताई जा रही है, कोरोना की कितनी स्टेज हैं और दूसरी लहर में खुद को कैसे बचाएं। इससे आपको कोविड के खिलाफ लड़ाई में मदद मिलेगी। तो सबसे पहला सवाल, कब आप टेस्ट कराएं और कब नहीं? जब आप में बुखार, बदन दर्द, सांस लेने में परेशानी, स्वाद और खुशबू नहीं आना, ठंड लगना और इसके अलावा आंखें लाल या गुलाबी हो जाना, पेट खराब होना, सुनने में परेशानी होना, तो आपको कोरोना का टेस्ट करवाना चाहिए। कोरोना संक्रमित मरीजों के छः फीट या इससे ज़्यादा करीब आकर पंद्रह मिनट या इससे ज़्यादा अगर आपने समय बिताया है तो भी आपको कोरोना का टेस्ट करवाना चाहिए। अब सवाल बनता है कि कब टेस्ट नहीं करवाएं। वैक्सीन के दोनों डोज लेने के बाद दो हफ्ते से ज़्यादा समय गुजार चुके हों या फिर कोरोना संक्रमित मरीजों के संपर्क में आने के बाद भी टेस्ट की ज़रूरत तो नहीं है, पर अगर आपको आशंका हो तो टेस्ट ज़रूर करवा लें। coronavirus के कोई लक्षण न दिखाई देने पर भी टेस्ट कराने की कोई ज़रूरत नहीं होती। इसके साथ ही यह भी सवाल आपके मन में उठ रहा होगा कि आखिर कौन से टेस्ट कराएं और ये टेस्ट कैसे होते हैं। तो आपको बताते हैं कि ये टेस्ट कैसे होते हैं और कौन से टेस्ट होते हैं। रैपिड एंटीजन टेस्ट, जिसे आर टी ए के नाम से जाना जाता है, तत्काल रिपोर्ट मिल जाती है। अगर R A T positive आती है तो कोविड कंफर्म है, लेकिन अगर निगेटिव आती है और फिर लक्षण दिखते हैं तो पुष्टि के लिए R T P C R test कराएं। कौन से टेस्ट कैसे होते हैं तो इसका तरीका भी आप जान लीजिए। R A T test करने का तरीका नाक से स्वैब लिया जाता है और पंद्रह से बीस मिनट का समय लगता है। R T P C R में नाक एवं गले के तालू से स्वैब लिया जाता है। समय चार से पाँच घंटे फिलहाल लग रहे हैं। ध्यान रखिए, अगर आपके मन में टेस्ट के दौरान CT वैल्यू और CT स्कोर की बात आती है तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। CT वैल्यू की अगर बात करें तो R T P C R test में पता चलने वाली CT वैल्यू ये बताता है कि मरीज में वायरस लोड कितना है। चौबीस घंटे में कम वैल्यू वाले को खतरा अधिक है, इससे ऊपर वालों को कम।
अब CT स्कोर की बात करें तो डॉक्टर्स कुछ मरीजों के लिए चेस्ट स्कैन के लिए कहते हैं। इससे अधिक CT स्कोर आने वाले मरीजों को अधिक खतरा होता है। इसके साथ ही आप सोच रहे होंगे कि कोरोना के कितने स्टेज होते हैं। आमतौर पर इसके तीन स्टेज होते हैं। पहला स्टेज में होम क्वारंटीन या आइसोलेशन वार्ड में रखा जाता है। कोई भी लक्षण नहीं होना, चेस्ट स्कैन का सामान्य होना, कभी-कभी हल्का बुखार, सर्दी, गला बंद होना, उल्टी, दस्त जैसे लक्षण दिखाई देने पर पहला स्टेज माना जाता है। वहीं स्टेज टू के ए में आइसोलेशन वार्ड यानी हॉस्पिटल ICU की बात की जाती है, यानी बुखार लगातार बने रहना, सर्दी, सीने के सीटी स्कैन में घाव का नजर आना, अगर ऐसे कोई लक्षण है तो आपको हॉस्पिटल में ICU वार्ड में रखा जाता है। स्टेज टू में ही ICU वार्ड की भी बात होती है, जिसे बी स्टेज कहा जाता है। निमोनिया होना, खून में ऑक्सीजन लेवल बिरानवे प्रतिशत से कम होना, ऐसे मामलों में स्टेज टू बी में रखा जाता है। स्टेज थ्री में भी ICU की बात होती है, लेकिन सांस लेने में परेशानी होना, ऑक्सीजन लेवल लगातार घटना, दिल का दौरा पड़ना, खून के थक्के जमना, किडनी का काम करना बंद कर देना या कम करना, ऐसे हालात में ICU में शिफ्ट किया जाता है। अगर आप में इन सब में से किसी भी तरह के लक्षण हैं तो आप टेस्ट करवाएं ही। इसके साथ साथ यह भी जान लेना चाहिए कि आखिर मरीजों के लिए इलाज के लिए कौन-कौन से दवाएं और थेरेपी फिलहाल उपलब्ध हैं। मरीजों के इलाज के लिए उपलब्ध दवाएं और थेरेपी में Remdesivir, जिन्हें R T P C R में कोरोना की पुष्टि हो, खून में ऑक्सीजन लेवल चौरानवे प्रतिशत से कम हो, सीने के सीटी स्कैन या एक्सरे में संक्रमण की पुष्टि हो, तो ऐसे मामले में Remdesivir की दवा दी जाती है। लेकिन ध्यान रखें कि मरीज को अस्पताल में भर्ती करने के नौ दिन के भीतर पहला डोज देने की सलाह मौत को रोकने की क्षमता तो नहीं, पर रिकवरी के लिए ये उपयोगी माना जाता है। फेविपिरावीर, जिन्हें R T P C R में कोरोना की पुष्टि हो, बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ हो, उम्र अठारह से पचहत्तर साल के बीच ये दवाएं दी जाती है। ये भी ध्यान रखने की बात है कि नेशनल गाइडलाइंस में इसे लगाने की सलाह नहीं दी गई है। डॉक्टर्स के अनुसार यह केवल संक्रमण के शुरुआती बहत्तर घंटों में ही दी जाने की सलाह दी जाती है। अब बात करें Blood Thrapy की, जिन्हें R T P C R में कोरोना की पुष्टि हो और जिनका उम्र अठारह साल से अधिक हो, बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ हो, खून में ऑक्सीजन लेवल चौरानवे प्रतिशत से कम हो, ऐसे मामलों में ब्लड प्लाज्मा थेरेपी किया जाता है। लेकिन ध्यान देने की बात यह है कि गंभीर मरीजों के लिए कारगर नहीं है। ये थेरेपी केवल मरीजों को इलाज के लिए तैयार करती है।
हालांकि ये तीनों थेरेपी केवल एक किस्म का उपयोग है। फिलहाल वैक्सीन आ चुकी है, लेकिन इसे भी सभी उम्र के लोगों के लिए अनुमति नहीं है। अब ये भी मानकर चलना होगा कि कोई दवाई नहीं है, सबसे बेहतर दवाई बचाव ही है। इसलिए मास्क पहनिए, हाथ धोते रहिए और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए। अगर कोरोना के डेटा के बारे में बात करें तो कोरोना की दूसरी लहर में एक्टिव केस का आंकड़ा पंद्रह अप्रैल तक पंद्रह लाख तिरसठ हजार पहुंच चुका था। चौदह अप्रैल से पंद्रह अप्रैल के बीच चौबीस घंटे में नए मामले दो लाख सोलह हजार थे। इन्हीं चौबीस घंटे में ग्यारह सौ बिरासी लोगों की जान गई थी। तो वहीं अट्ठारह अप्रैल को दो लाख पचास हजार से ज़्यादा कोरोना के मामले दर्ज हुए हैं। पंद्रह सौ से ज़्यादा लोगों की कोरोना से जान जा चुकी है। देश भर में कोरोना के मामले कुल मिलाकर एक करोड़ सैंतालीस लाख अठासी हजार एक सौ नौ हो चुके हैं और कुल मौतें एक लाख सतहत्तर हजार एक सौ पचास हो चुकी है। इसलिए आप बेहद सावधान रहिए और सुरक्षित रहिए। News Tak ब्यूरो।